आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारे पास क्वेश्चन है evaluate integration one to three mod of x minus one plus mod of x minus two plus mod of x minus three d x. तो क्वेश्चन में हमारे पास एक इंटीग्रल गिवन है आई, जो कि है इंटीग्रेशन वन टू थ्री और है mod of x minus one plus mod of x minus two plus mod of x minus three और यहाँ पे है डी एक्स। ठीक है, तो ये इंटीग्रल हमें इवेल्युएट करना है। तो इस इंटीग्रल को हम टू पे ब्रेक कर देते हैं, यानी ये इंटीग्रल को लिख देते हैं हम इंटीग्रेशन वन टू टू और यहाँ पे आ जाएगा mod of x minus one plus mod of x minus two plus mod of x minus three, और वैसे ही इंटीग्रेशन टू टू थ्री यहाँ पे भी आ जाएगा mod of x minus one plus mod of x minus two plus mod of x minus three, ये आ गया। ठीक है, तो ये दोनों इंटीग्रल इस तरीके से लिख दिया हमने टू पे ब्रेक करने के बाद। तो इस केस में अगर हम इंटीग्रेशन देखें तो हम इंटीग्रेट कर रहे हैं वन से टू में, यानी कि जो x है वो बिलोंग करेगा वन से लेकर टू के बीच में। ठीक है, तो x जब वन से टू में बिलोंग करेगा तो x minus one तो पॉजिटिव आने वाला है, तो ये तो प्लस साइन के साथ ओपन होगा, x माइनस टू नेगेटिव आएगा उस केस में तो ये माइनस साइन के साथ ओपन होगा, और वैसे ही x माइनस थ्री भी नेगेटिव होगा तो ये भी माइनस साइन के साथ ओपन होगा। तो ये वाला जो इंटीग्रल है ये तो बन जाएगा इंटीग्रेशन वन टू टू, यहाँ पे आ जाएगा x माइनस वन, फिर ये माइनस साइन के साथ ओपन होगा तो आएगा टू माइनस एक्स, और ये भी माइनस साइन के साथ ओपन होगा तो ये आएगा थ्री माइनस एक्स, और यहाँ पे बन जाएगा डी एक्स। ठीक है, फिर यहाँ पे हम इंटीग्रेट कर रहे हैं टू से थ्री में, यानी कि x बिलोंग करेगा टू से लेकर थ्री के बीच में। ठीक है, तो x जब टू से थ्री के बीच में बिलोंग करेगा तो हम कह सकते हैं कि x माइनस वन पॉजिटिव आएगा, x माइनस टू भी पॉजिटिव आएगा, लेकिन x माइनस थ्री नेगेटिव होगा। ठीक है, तो ये दोनों तो प्लस साइन के साथ ओपन होंगे, लेकिन ये माइनस साइन के साथ ओपन होगा, तो ये बन जाएगा इंटीग्रेशन टू टू थ्री, यहाँ पे आ जाएगा x minus one plus x minus two और प्लस थ्री माइनस एक्स, ये आ जाएगा, और यहाँ पे होगा डी एक्स। ठीक है, तो ये दोनों इंटीग्रल आ गए अब हमारे पास। तो x माइनस वन और टू माइनस एक्स है तो ये x से x तो कैंसिल हो गया, और टू प्लस थ्री होगा हमारे पास फाइव के इक्वल, और फाइव माइनस वन बन जाएगा फोर के इक्वल, तो ये इंटीग्रेशन होगा हमारे पास फोर माइनस एक्स, और इसकी लिमिट, लिमिट है वन टू टू, यहाँ पे होगा डी एक्स, और वैसे ही यहाँ पे इंटीग्रेट कर रहे हैं हम टू से थ्री में, और यहाँ पे बन जाएगा एक्स एक्स कैंसिल होगा, फिर है माइनस वन माइनस टू तो ये माइनस थ्री बन गया, और प्लस में थ्री है तो ये तीनों भी कैंसिल हो गए, और सिर्फ एक्स बच गया इधर, तो यहाँ पे सिर्फ एक्स है और डी एक्स आ गया। ठीक है, तो यह बन गया हमारे पास। अब फोर का इंटीग्रेशन क्या आएगा, वो तो आएगा फोर एक्स, और वैसे ही माइनस एक्स का इंटीग्रेशन आएगा minus x square by two, तो ये तो इस पूरे का इंटीग्रेशन आ गया, और लिमिट है वन से टू, और एक्स का इंटीग्रेशन आएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, तो एक्स स्क्वायर बाई टू आ गया, और इसकी लिमिट है टू टू थ्री, तो ये बन गया हमारे पास। अब हम सबसे पहले टू पुट करते हैं इस इंटीग्रल में, तो टू पुट करेंगे तो ये आएगा फोर इंटू टू यानी कि एट, और यहाँ पे टू पुट करेंगे तो ये आएगा टू स्क्वायर बाई टू, तो माइनस में टू आ जाएगा। फिर माइनस में हम वन पुट करते हैं तो यहाँ पे आएगा फोर, और यहाँ पे बन जाएगा माइनस में वन अपॉइंट टू। ठीक है, तो ये तो ये वाला पार्ट बन गया। फिर यहाँ पे हम थ्री पुट करते हैं पहले, तो ये आएगा नाइन बाई टू, क्योंकि थ्री का स्क्वायर नाइन होता है तो नाइन बाई टू आ गया। फिर टू पुट करेंगे तो माइनस में आएगा टू स्क्वायर बाई टू, तो वो टू के इक्वल आ जाएगा।
तो ये बन गया हमारे पास, ठीक है। तो एट माइनस टू तो होगा सिक्स, फिर यहाँ पे है four minus one upon two, तो four minus one upon two कितना आएगा, ये आएगा सेवन अपॉन टू के इक्वल। और यहाँ पे है nine upon two minus two, तो nine upon two minus two कितना होगा, ये बन जाएगा हमारे पास फाइव अपॉन टू के इक्वल, ये आ गया, ठीक है। तो इन दोनों को अगर हम ऐड कर दें तो ये आएगा सिक्स, और यहाँ पे माइनस सेवन प्लस फाइव बन जाएगा, डिवाइड में होगा टू, तो माइनस सेवन प्लस फाइव कितना होगा, ये बन जाएगा हमारे पास माइनस टू के इक्वल, और टू से डिवाइड कर रहे हैं तो माइनस वन आ गया, तो सिक्स माइनस वन हमारे पास फाइव के इक्वल होगा, यानी जो इंटीग्रल आई था वो फाइव के इक्वल आ गया और ये हमारा आंसर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।